पता है अगर सही नॉलेज गलत समय पे दिया जाए तो वो भी गलत के ही बराबर होता है ना, वो भी मतलब बेकार चला जाता है और उसका भी कोई मतलब नहीं निकलता है। लेकिन जब ज़रूरत पड़े और तब ज्ञान मिले, तब तब गाइस कुछ ऐसा मिले हमें जिससे हमारा डाउट क्लियर हो जाए, क्योंकि हमें उस चीज़ की ज़रूरत है, है ना, हमारा जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो जाए, तो वो ज़्यादा बेटर होता है। उस टाइम का महत्व तो बहुत ज़्यादा होता है। तो आज का वीडियो भी गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये वीडियो आपका बहुत सारा डाउट भी क्लियर कर देगा, आपके रिजल्ट से रिलेटेड बहुत सारा डाउट क्लियर कर देगा। तो इस वीडियो को मैं चाहता हूँ आप सभी लोग पूरा देखिए, है ना। लाइक सब्सक्राइब की बात नहीं, क्योंकि यार वो तो आप कर ही दोगे, वीडियो पसंद आएगा, मुझे प-, मुझे आशा है कि आपको वीडियो ज़रूर इन्फॉर्मेटिव लगेगी। लेकिन ये वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। अगर आपको स्लो लगता है वीडियो तो आप 1.25 पे कर लीजिए, लेकिन एक बार में पूरा ज़रूर देख लिया करिए। जब आप पता है कोई चीज़ मेरी वीडियो मिस कर देते हो ना, तब आपको और ज़्यादा डाउट क्रिएट होता है, फिर आप क्वेश्चन पूछते हो कि भैया ये कैसे वो कैसे। इससे अच्छा है कि एक बार में पूरा वीडियो ज़रूर देख लेना चाहिए। वीडियो लंबी होती है लेकिन उसमें इन्फॉर्मेशन भी तो होता है, समझ रहे हो ना, उसमें इन्फॉर्मेशन भी तो होता है ढेर सारा। तो इस वजह से चीज़ों को एक्सप्लेन करने में, समझाने में यार तो टाइम लग जाता है, है ना। जब इन्फॉर्मेशन दे ही रहे हो तो पूरा दो, है ना, आधा अधूरा से क्या पता सामने वाले को भी ना समझ में आए। तो चलो यार आज का वीडियो उसी चीज़ से रिलेटेड है। और हाँ, और इसके साथ ही एक और चीज़, जो लोग भी 2024 की तैयारी के लिए आप लोग मुझसे जुड़ रहे हो तो आप लोग टेंशन मत लो, है ना, चैनल पे बने रहो, आप लोग के लिए भी चीज़ें आएंगी, समय आने पर आप लोग के लिए भी कंटेंट आएगा। अभी खैर आप लोग के सीनियर्स का पहले देख लिया जाए, है ना, इनको खुशी खुशी सी एच एस तक पहुंचा दिया जाए, फिर यार आपके लिए भी कंटेंट आएगा, आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लो, ठीक है। तब तक के लिए यार वापस आते हैं और स्टार्ट करते हैं वीडियो को, जहाँ पे जहाँ पे गाइस हम बात करेंगे मेथड ऑफ सिलेक्शन। जी हाँ, इस पॉइंट पे बात करेंगे जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, कहाँ गया जी, हाँ ये रहा मेथड ऑफ सिलेक्शन, यहाँ यहाँ पे आपको दिख रहा है पॉइंट नंबर 7, जो कि आपके ये बुलेटिन है ना, जो बुलेटिन आया था एस एस ई टी की तरफ, यानी स्कूल इंटरेस्ट टेस्ट की तरफ से आया था ना 2023 का बुलेटिन। तो यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन जो लिखी थी, आज हम उसके पॉइंट नंबर 7 की बात करेंगे, जो कि बहुत सारे बच्चे जो है मिस कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनको कन्फ्यूज़न हो रहा है, ठीक है। तो यार चलो समझते हैं क्या चीज़ लिखा है। ऐसा नहीं कि ये चीज़ हिंदी में भी देखो, आप लिखा है चयन प्रक्रिया, है ना, उसके बारे में पूरा चीज़ लिखा हुआ है। अगर जिसको हिंदी में भी समझ, जिसको गाइस हिंदी में भी समझना है, यहाँ से आपको पूरा चीज़ समझ सकते हो, ठीक है। और इंग्लिश के लिए यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, और गाइज वो चीज़ इंग्लिश के लिए यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, ठीक है। तो चलो यार वो चीज़ को समझते हैं फटाफट से और देखते हैं कि क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ से निकलती है। तो भैया यहाँ से स्टार्ट होता है ऑन द बेसिस ऑफ, यहाँ है ना, on the basis of marks obtained in the entrance test a merit list will be drawn for admission in each class and candidate will be given a seat in the concerned class strictly on the basis of the merit.
In case of tie Banaras Hindu University guidelines will be followed. इसका हिंदी अनुवाद भी यहाँ देखो साफ साफ लिखा है कि प्रवेश परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर अभ्यर्थियों की योग्यता सूची बनाई जाएगी, उसी के आधार पर कक्षा विशेष में रिक्त स्थान के अनुसार उन्हें प्रवेश दिया जाएगा। ठीक है, समान अंक प्राप्त करने पर या उसकी स्थिति में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के निर्देशों का अनुपालन किया जाएगा। ठीक है, यहाँ पे लिखा है। इसका ये मतलब है कि भैया ठीक है, जो आपका इंट्रेंस टेस्ट दियो, जो आपका रिजल्ट आया है ना, उसके मार्क्स आए हैं, उसी से आपकी मेरिट लिस्ट बनाई गई है और उसी से जो है आपका एडमिशन भी होगा। लेकिन अगर वो merit list in case of tie हो, इन केस अगर टाई होती है ना, इन केस मतलब कि दोनों का नंबर सेम आ जाता है, मार्क्स सेम आ जाता है, तब क्या गाइडलाइन फॉलो की जाती है बीएचयू के द्वारा, वो चीज़ यहाँ पे आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि ये मैं देख रहा हूँ बहुत सारे बच्चों के मन में बहुत ज़्यादा डाउट क्रिएट हो रहा है, भैया मेरा मार्क्स तो सेम है, फिर उसका रैंक ऐसा क्यों, मेरा रैंक ऐसा क्यों। मतलब मैं अभी तक न जाने कितने कमेंट ऐसा देख चुका हूँ कि मैं क्या ही बताऊँ। लेकिन चलो खैर, इस वीडियो के बाद ऐसा कोई कमेंट नहीं आएगा, टेंशन मत लो, है ना। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि अगर for admission in class 9th and 11th the guideline will have to come for counselling admission and they will be offer seat in the class subject combination of their choice strictly according to their merit, merit ranking so long as their seat remain available. यानी कि ठीक है, क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ के लिए यहाँ पे बात की जा रही है, काउंसलिंग के लिए जाएंगे, उनको बुलाया जाएगा कट ऑफ से, और तब तक बुलाता, तब तक गाइज बुलाया जाएगा जब तक वो पूरी सीट नहीं भर जाती है ना, तब तक के लिए, तब तक गाइज मेरिट के अनुसार उनको बुलाया जाएगा। चलो ठीक है। The candidate appearing for the counselling या admission in class 11th will have to exercise their choice of combination immediately on the day of counselling admission. ये उस चीज़ की बात कर रहे हैं कि जैसे देखो आप पीसीएम लोगे, पीसीबी लोगे या कॉमर्स आर्ट जो भी लोगे, तो एक साइड में सब्जेक्ट होता है ना जिसको बोलते हैं, हिंदी ले लिया, कोई फिजिकल ले लिया, कंप्यूटर ले लिया या फिर म्यूज़िक वगैरह ले लिया, तो मतलब ये सब चीज़ होता है ना। तो आपको उसी समय बताना पड़ेगा उनको, क्योंकि एक्स्ट्रा सब्जेक्ट का तो कोई है ना एग्ज़ाम हुआ नहीं है और ना ही भरा गया है, तो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट आपको उनको तुरंत बता दीजिए कॉम्बिनेशन कि हाँ आपका ये, ये सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन है, ठीक है, टोटल। तो जब आपका एडमिशन हो रहा होगा उस समय तो आपको ये चीज़ दिमाग में खैर अपना पहले से ही सोच लेना है ना क्या कॉम्बिनेशन लेना है, और एक बार वहाँ से आपसे पूछा जाएगा और आपको तुरंत वहाँ डिसीजन लेना है कि भैया हाँ मेरा ये कॉम्बिनेशन है, मैं ये चीज़ ले रहा हूँ, पीसीबी के साथ ये चीज़ें ले रहा हूँ, ठीक है। चलो ये तो हो गया समझदारी वाली बात, बढ़ते हैं आगे। Note, no separate call, no separate call letter will be sent to the candidate for counselling admission. The merit list shall be displayed on the entrance portal, ठीक है, W W dot B H U online dot in. The candidate are advised to see their position in the merit list and ensure their appearance in the counselling admission along with relevant document. चलो ठीक है, यहाँ समझते हैं। पहली बात तो ये किसकी चीज़ के लिए लिखा है मैं आपको बता दूं, ये वार्निंग के लिए लिखा है ना। इसका मतलब है ये आपको वार्निंग के लिए, मतलब फ्रॉड से बचाने के लिए इन्फॉर्मेशन दी गई है कि आपको कोई सेपरेट कॉल नहीं आएगा, है ना, कि फ़ोन कॉल करके CHS BHU वाले नहीं बोलेंगे कि हाँ चंपक लाल जी आप आ जाइए, आपका एडमिशन यहाँ पे निश्चित कर दिया गया है ना। ऐसा कुछ नहीं है ना आपसे कोई पैसा मांग रहा है फ़ोन करके, ना आपसे कोई बात करेगा फ़ोन करके, कुछ नहीं बुलाया जाएगा, ठीक है। सारी कुछ, सारा कुछ इन्फॉर्मेशन जो है इस पोर्टल पे आएगा, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, यहाँ पे आपको जो दिख रहा है W W dot B H U dot W W dot B H U online dot in पे, इसी वेबसाइट पे सारी इन्फॉर्मेशन आएंगी। तो आपको इधर उधर कोई अगर कॉल भी आता है कि अरे भैया हम आपका एडमिशन करा देते हैं ऐसे वैसे तरीके से, तो आप उन पर ज़रा भी विश्वास मत करिएगा, है ना। इस फ्रॉड से बचिएगा आप लोग, क्योंकि आप न जाने कितने रुपए फिर उसमें बांट देंगे, फिर कोई मतलब नहीं रह जाएगा, है ना। आप भी जानते हो इलीगल तरीके से काम नहीं हो सकता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर लिखी गई थी, सेम उसी लाइन में बोल्ड करके लिखा गया है कि ओरिजिनल क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ था, डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए होता है ना, बच्चे के अंदर ये भी कंफ्यूजन है। तो यहाँ पर लिखा है साफ साफ original marksheet, date of birth certificate और previous school leaving certificate, category certificate, admission form and SET 2023 admit card. अब इसको आप हिंदी में देख लेते हैं, हिंदी में इसका क्या मतलब है, ठीक है। तो भैया हिंदी में इसका ये मतलब है मूल अंक प्रमाण पत्र, यानी कि गाइस जो आपका रिजल्ट आया है, जो यानी आपका क्लास का रिजल्ट है, वो आपको लेके जाना है, ओरिजिनल लेके जाना है। अब तक तो मिल ही गया होगा, इलेवंथ में जा रहे हो तो टेंथ का आपके पास पूरा रिजल्ट ही होगा, और नाइन्थ के लिए जा रहे हो तो एट्थ का आपके पास रिजल्ट ही होगा, है ना। तो आपके पास हो गया पहला चीज़ कि क्या, मूल अंक, मूल अंक पत्र हो गया, ठीक है। दूसरा जन्म तिथि प्रमाण पत्र, आपका बर्थ सर्टिफिकेट, जी हाँ। और उसके बाद जो होता है स्कूल स्थानांतरण प्रमाण पत्र, जिसको इंग्लिश में टीसी बोलते हैं, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। और उसके बाद है जाति प्रमाण पत्र, जैसे कि आप किस कैटेगरी से एडमिशन ले रहे हो वो तो होगा ना, एससी एसटी या ओबीसी एनसीएल हो, ईडब्ल्यूएस हो, तो वो सब जो है आपके पास होना चाहिए, है ना, सर्टिफिकेट वगैरह, क्योंकि गाइज वहाँ से रिजर्वेशन मिल रहा है ना, तो इसलिए गाइज वहाँ पे कैटेगरी सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। और उसके बाद जो है प्रवेश पत्र इत्यादि, इसका मतलब है कि यहाँ पे आपको इंग्लिश में लिखा है एडमिट कार्ड और एप्लीकेशन फॉर्म, मतलब ये चीज़ रख लेना अपने पास, ठीक है। एडमिट कार्ड तो मिला ही होगा, वो तो आपके पास होगा ही, एप्लीकेशन फॉर्म जो भरे होगे निकलवाने के लिए तो वो पूरा भी होगा, और नहीं भी है तो कोई बात नहीं, एडमिट कार्ड तो है ना, और फॉर्म वगैरह रख लेना, फ़ोटो रख लेना, ठीक है, बस उसके अलावा कुछ नहीं चाहिए, ठीक है। और एक चीज़ यहाँ से रिलेटेड और बता दूँ सर, एक, एक चीज़ और रिलेटेड इससे बता दे रहा हूँ, इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मेरे को याद आ रहा है कि जैसे कुछ लोग पूछ रहे हैं भैया ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट हमको तो पता ही नहीं एडमिशन होगा कि नहीं होगा, या फिर क्या पता हो जाए वहाँ जाने के बाद हम काउंसलिंग लिस्ट में आ जाए, तो क्या हम पहले से ही स्कूल से अपना नाम कटवा लें? नहीं नहीं, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। देखो जो लोग कन्फर्म हो एडमिशन लेना है, उनका अच्छा रैंक है, तो वो तो दिक्कत ही नहीं है एडमिशन, वो तो दिक्कत ही नहीं है, वो टीसी ले भी सकते हैं बाद में। अपने स्कूल से पहले बात करके रख लो, हाँ भैया हो जाएगा तो टीसी दे देना मेरे को, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। वहाँ पे भी आप जाओगे तो आपको वन वीक में है मिनिमम यार वन वीक का जो है आपको चांस दिया जाएगा कि आप एक वीक के अंदर आप जो है टीसी को लेके वहाँ पहुँच जाइए, वरना फिर नाम वाम काटने का चक्कर रहता है, ऐसा इनका मतलब बोलते हैं कि नाम वाम काट देंगे फिर, लेकिन आप टीसी लेके पहुंच जाएंगे और वन वीक का समय रहता है, आराम से स्कूल में जब मांगेंगे बता देंगे उनको भैया मेरा CHS स्कूल में हो गया है, हमको टीसी दे दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आपको टीसी मिल जाएगा। बाकी आपको सर्टिफिकेट वगैरह की चीज़ें हो गई, डॉक्यूमेंट क्या क्या चाहिए। अब बात करते हैं जो मेन चीज़ और आ रही है ना, धीरे धीरे पूरी धीरे धीरे गाइस पूरा वीडियो देखना, आपका जो है बहुत सारा डाउट क्लियर हो जाएगा, मैं सही बता रहा हूँ आपको। अब बात हो रही है पॉइंट नंबर टू क्लास नाइन्थ के लिए। If two or more candidate fall on the same merit of the SET 2023, the priority will be given to the candidate who is older in age. Simple सा बात कर दिया गया है भैया कि यहाँ पे मतलब हो सकता है कि भैया इतने सारे हज़ारों बच्चे दिए हों और किसी का नंबर आपस में सेम आ गया हो, है ना, मार्क्स सेम आ गया हो, तो किसको प्रियोरिटी दी जाएगी उसमें, यानी कि जो रैंक डिसाइड होगा वो कैसे किया जाएगा। तो अगर सेम नंबर है, दो बत, दो व्यक्ति का सेम मार्क्स है या तीन व्यक्ति, दो व्यक्ति का, तीन व्यक्ति का जो भी सेम मार्क्स हैं, तो उनको प्रियोरिटी दी जाएगी जो ओल्डर होंगे, है ना। इसका ये मतलब नहीं जो बूढ़े होंगे, मतलब जो बड़े होंगे आपसे, है ना। मान लो आपसे कोई एक महीना बड़ा है, सेम नंबर है, उसका भी 200 नंबर है, आपका भी 200 नंबर है, लेकिन आपसे वो एक महीना बड़ा है, तो भैया उसको प्रियोरिटी दे दी जाएगी। समझ रहे हो ये चीज़ ना। तो ऐसे दी जाती है यहाँ पे रैंकिंग। सो गाइस ऐसे डिसाइड होती है रैंकिंग इनकी। आप ये अंदर की चीज़ें नहीं समझते हो, नहीं जान पाते हो, इसलिए आपको लगता है कैसे हो रहा है ये सब चीज़, सेम मार्क्स है और फिर ये कैसे रैंकिंग डिसाइड हो रही है, उसका रैंक मेरे से ज़्यादा आ रहा है, मेरा रैंक उससे कम आ रहा है। तो ये सारा डाउट आज के वीडियो में ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं क्लास इलेवेंथ का, जो कि यहाँ पे लिखा है point number two, if two or more candidate fall on the same merit list of SET 2023, ये क्लास इलेवेंथ की बात है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखा है कि admission in the class eleventh will be given on the basis of percentage of marks obtained by candidate in class tenth examination board. अब देखो भैया, उनका जो डिसीजन कैसे होगा, जो बोर्ड में उनके किस प्रकार से नंबर आए होंगे उससे होगा, है ना। उनके बोर्ड में कितने परसेंटेज आए हैं उसके अनुसार इनको जो है प्रियोरिटी दी जाएगी। यहाँ पे गाइस जो है अलग बोर्ड के लिए यहाँ पे अलग-अलग तरीके से बताया गया है भैया उनका कैसे कैलकुलेट किया जाएगा परसेंटेज। और यहाँ पे लिखा है क्या, if the aggregate marks is mentioned on the mark sheet then the percentage will be calculated on that basis. मतलब होता है ना कई सारे, कई, कई सारे बोर्ड के रिजल्ट में डायरेक्ट परसेंटेज भी लिखा होता है, कई सारे, अ, बोर्ड के रिजल्ट में जो है केवल मार्क्स लिखे होते हैं, तो उनके अनुसार जो है कैलकुलेट किया जाएगा यहाँ परसेंटेज। अब यहाँ पे जब बात आती है कि if two or more candidate are having same marks, same marks obtained in qualifying examination, then inter se merit will be determined as the given table. ये सब चा-, ये सब चीज़ गाइज यहाँ पे आपको हिंदी में भी लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से आप देख सकते हो यदि दो या दो से अधिक व्य-, अभ्यर्थी पात्रता परीक्षा के आधार पर बनी योग्यता सूची में समान स्थान पर आते हैं, तब अंतः योग्यता सूची का निर्धारण निम्नलिखित सारणी के आधार पर किया जाएगा, ठीक है। अब देखो कैसे किया जा रहा है ये चीज़ देखो, मैथमेटिक्स में जिसके सबसे ज़्यादा मार्क्स होंगे, प्रियोरिटी देख रहे हो कैसे है मैथमेटिक्स के लिए, अगर आप भर रहे हो तो मैथमेटिक्स में सबसे ज़्यादा मार्क्स जिससे होंगे उसकी प्रियोरिटी हाई होगी। बायोलॉजी से अगर आप हो कॉम्पीट कर रहे हो एक दूसरे से, बायोलॉजी स्ट्रीम से हो तो जिसके सबसे ज़्यादा मार्क्स साइंस में होंगे उसकी प्रियोरिटी हाई होगी। कॉमर्स में हो तो भैया सोशल साइंस है ना, सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान की प्रायोरिटी हाई होगी। और अगर आईसीएसई बोर्ड से हो तो यहाँ पे marks in history plus civics plus geography plus maths लिया जाएगा। आर्ट कैटेगरी से हो तो भी मार्क्स आपका सोशल साइंस में कितना है उस प्रकार से आपका प्रियोरिटी डिसाइड होगा, ठीक है। और ये सारा जो परसेंटेज जो बन रहा है आपका, percentage of marks will be calculated to three decimal place. ये चीज़ समझ रहे हो, थ्री डेसिमल प्लेस यानी कि ऐसा है वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन है ना, वन पॉइंट पॉइंट के बाद ज़ीरो ज़ीरो वन, फिर ज़ीरो ज़ीरो टू और फिर ज़ीरो ज़ीरो वन टू, मतलब तीन अंक तक है। सोचो इसमें न जाने कितने रैंक बन जाएंगे अलग अलग। उस प्रकार से जो है इनका सिस्टम काम करता है ना, तीन पे तीन प्लेस तक डिसाइड किया जाएगा डेसिमल में, तो बराबर आने के चांसेस ही नहीं छोड़ते हैं कि भैया दो लोग आपस में बराबर हो जाए रैंक उनका, ठीक है। If two or more candidate having the same marks even when calculated as per table number one, इसका कुल मिला के मतलब है कि अगर टेबल नंबर वन जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, इसके कैलकुलेट करने के बाद भी दो नम-, दो लोगों का जो है सेम मार्क्स होता है, तब कैसे करेंगे, तो टेबल नंबर टू यहाँ पे बन जाता है। मैथमेटिक्स के लिए मैथमेटिक्स प्लस साइंस का परसेंटेज ऐड करेंगे, ठीक है। अब बायोलॉजी के लिए साइंस प्लस मैथमेटिक्स ऐड करेंगे। कॉमर्स के लिए यहाँ पे लिखा है percent marks in social science plus percent marks in mathematics plus science. Art के लिए भी वही सेम चीज़, आर्ट के लिए गाइस भी percent marks in social science, फिर percent marks obtained any one of the language जिसमें उसका ज़्यादा हो। तो देख रहे हो, और ये भी जो है परसेंटेज आपका जो मार्क्स है ये भी तीन पेज, ये भी गाइस तीन प्लेस तक डेसिमल तक कैलकुलेट किया जाएगा। और यहाँ पे तो उसके बाद भी एक ऑप्शन बचा दिया गया है, मतलब अगर ये होता है कि भैया यहाँ के तक फिल्ट्रेशन लगाने के बावजूद भी अगर यहाँ पे भी आप बच जाते हो सही सलामत, नहीं भैया अभी भी दो लोग का बराबर आ रहा है, कैसे अब, अब कैसे डिसाइड करोगे? तो सेम वही चीज़, if two or more candidate have the same merit list even of the calculation of the table number two, then the age of the candidate shall be taken into consideration and the candidate older in age shall be considered high in merit, higher in merit, ठीक है। फिर वही बात आ गई, जिसकी आयु अधिक है उसको प्रियोरिटी ज़्यादा दी जाएगी, वही चीज़ आ जाती है, ठीक है। यानी कि कितने सारे यहाँ पे तरीके हैं देख रहे हो, और ऐसा नहीं कि ये कोई बैठ के इंसान करता होगा, अरे बराबर आ गया आप चलो कैलकुलेट कर, ऐसा नहीं कोई इंसान करता है कि चलो बराबर आ गया तो वो बैठ के देखते हैं कैलकुलेट करते नहीं, ये सब उनके मशीन में फीड है, ये सब उनके सिस्टम में फीड है टोटल, है ना, धड़ाधड़ ये सब कैलकुलेशन हो जाता है और उसके बाद जो है आपकी रैंकिंग डिसाइड की जाती है, ठीक है। तो गाइज़ ये था पूरा वीडियो, और ये वीडियो ही इसीलिए था ताकि आप यहाँ से समझ सको कि भैया पहली बात तो आप कंपेयर मत करो किसी और चीज़ से, क्योंकि यार आपकी स्ट्रीम अलग है, किसी और की स्ट्रीम अलग है। आप अगर सेम मार्क्स पाए हो, देख रहे हो दो लोग का सेम मार्क्स है, ठीक है। हो सकता है वहाँ पे आपकी स्ट्रीम अलग अलग हो, और अगर स्ट्रीम भी सेम है तो यहाँ पे आपको बता दिया रैंकिंग कैसे डिफर कर सकती है, किस प्रकार से मेरिट लिस्ट बनाई जाती है, किस प्रकार से आपकी रैंकिंग बनाई जाती है। बहुत सारा क्राइटेरिया होता है उसके लिए, ठीक है। उनके इंटरनल को जब आप रीड करोगे, जब समझोगे, तब आपको समझ में आएगा कि नहीं भैया जो हम मार्क्स पा गए CHS entrance examination में, बस उसी को देख के मेरिट बना दिया जाएगा, उसी को देख के रैंक बना दिया जाएगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पे उसके अलावा भी फिल्ट्रेशन टेक्निक काम करती है, जो कि आपको मैंने पूरा प्रोसेस समझा दिया है, क्या क्या सर्टिफिकेट, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, वो सारा चीज़ मैंने आपको समझा दिया है। इससे पहले जो रिजर्वेशन वाला वीडियो था, आप वो लोग, आप, आप गाइस वो वाला भी देख लीजिएगा, ठीक है। मैं आशा करता हूँ आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया हो। फ्रॉड से बचने के लिए गाइस कोई भी कॉल मत उठाइएगा ऐसा जो आपको बात करता हो कि मैं आपका CHS में एंट्रेंस में CHS में एडमिशन करवा दूंगा, है ना, ऐसा कोई भी बात मत, किसी से कॉल मत करिएगा भैया, प्लीज़ मत फंसीएगा इसमें आप, ठीक है। और आशा करता हूँ आपको ये पूरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.